डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपको बतलाऊँगी कि केवल तीन सेकंड में आप एक से लेकर हंड्रेड तक के नंबर्स का स्क्वायर कैसे फाइंड कर सकते हो। मेरी वीडियो देखने के बाद आपको सच में बड़ा ही मज़ा आएगा और आप देखोगे कि इतने कम समय में कैलकुलेशन कैसे होती हैं। ये शॉर्ट ट्रिक्स हैं, तो आप अवश्य इस वीडियो को देखें, एंड तक देखें और इन्जॉय करें। सो, सबसे पहले मैं उन अंकों की बात करती हूँ जिनका इकाई का अंक पाँच रहता है। तो जिनका इकाई का अंक पाँच है वो तो बहुत ही ईजी होते हैं। तो इनको हम स्क्वायर कैसे करते हैं? फाइव का स्क्वायर हमने पहले फाइव का स्क्वायर करके ट्वेंटी फाइव लिख लेना है और उसके बाद जो इसके आगे अंक बचा हुआ है यानी यहाँ थ्री है, थ्री को हम इसके नेक्स्ट नंबर, इसका नेक्स्ट हो गया फोर, फोर से मल्टीप्लाई करके आगे लिख देना है तो ट्वेल्व हो गया। ऐसे ही हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एट्टी फाइव स्क्वायर। सेम मेथड है, फाइव का स्क्वायर किया ट्वेंटी फाइव और एट को इसके आगे वाले नंबर यानी कि नाइन से मल्टीप्लाई करके nine into eight seventy two. So बहुत ईजी है ये। अब मैं उन अंकों की बात करती हूँ जिनका इकाई का अंक पाँच नहीं होता, पाँच के अलावा कोई और अंक होता है। तो फॉर एग्जांपल मैंने नंबर लिया है ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट का स्क्वायर कैसे निकालेंगे? एट का स्क्वायर लिखना है पहले, eight into eight sixty four, two का स्क्वायर किया टू इंटू टू फोर। उसके बाद हमने क्या करना है, बीच में इन दोनों के बीच में हमने इन तीनों के मल्टीप्लाई करके लिख लेना है, दो इंटू आठ सोलह, सोलह इंटू दो बत्तीस। तो ये तीनों हमने लिख लिए, eight into eight sixty four, two into two four, फिर तीनों की मल्टीप्लाई दो इंटू आठ सोलह, सोलह इंटू दो बत्तीस। फिर इनको ऐड करने का क्या तरीका है, सबसे पहले आप इसका जो इकाई का अंक है उसको लिख लेंगे फोर, और सिक्स है जो सिक्स को आगे ले जाएँगे कैरी करके, इसको हासिल बना के सिक्स को इस टू में ऐड कर देंगे, सिक्स और टू एट हो गया। और उसके बाद ये जो तीन बचा, तीन को तीन को भी हम कैरी करके आगे ले जाएँगे, इस चार में जोड़ देंगे तो सात हो गया। तो ऐसे ट्वेंटी एट का स्क्वायर जो था वो बन गया सेवन एटी फोर। एक और एग्जाम्पल फिफ्टी थ्री स्क्वायर, ऐसे ही हम इसको करेंगे। मैं फिर एक्सप्लेन करती हूँ फिफ्टी थ्री का स्क्वायर कैसे होएगा। फिफ्टी थ्री के स्क्वायर के लिए पहले थ्री का स्क्वायर करेंगे nine, three into three nine, लेकिन हमने इसको टू डिजिट का नंबर बनाना है, नाइन अकेला था इसलिए मैंने इसके साथ लगा दिया। उसके बाद फाइव का स्क्वायर किया ट्वेंटी फाइव हो गया। फिर हमने क्या किया, इन तीनों की मल्टीप्लाई करके इन तीनों दोनों के बीच में लिखना है, five three is fifteen, fifteen into two thirty. तो उसके बाद इनकी एडिशन करनी है, बहुत इजी है। नाइन जो वंस प्लेस का है उसको ऐसे ही लिख लेना है, ज़ीरो को हम ऐसे आगे कैरी करके ले जाएँगे, ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो हो गया, बचा थ्री, थ्री को आगे ले गए, पच्चीस में ऐड कर दिया two eight zero nine, so fifty three का स्क्वायर हो गया टू एट ज़ीरो नाइन।
अब मैं दूसरा मेथड एक्सप्लेन कर रही हूँ। सपोज कीजिए हमने 47 का स्क्वायर निकालना है, तो हम क्या करेंगे, 7 का स्क्वायर किया 49 और 4 का स्क्वायर किया 16, 1649 मैंने इकट्ठा लिख लिया। उसके बाद क्या किया, इन तीनों की मल्टीप्लाई कर ली, चार सात अट्ठाईस, अट्ठाईस दून छपंजा। ये 56 जो आया, छपंजा जो आया है, इसको ऊपर वाला इकाई का अंक छोड़कर, ये 9 को छोड़कर इकाई का अंक छोड़कर ऐसे लिख देना नीचे, और उसके बाद हमने ऐड कर लेना है 9, छः और चार दस, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह और एक कैरी हो गया बारह, एक और एक दो। एक और एग्जाम्पल, 56 का स्क्वायर करें, 6 का स्क्वायर किया 36, 5 का स्क्वायर 25, ऐसे दोनों के स्क्वायर के लिख लेना है। और उसके बाद इन तीनों की मल्टीप्लाई करके पाँच छिका तीस, तीस दूना साठ, ये साठ मैंने लिखना है। लिखना का, का एक ही तरीका है कि आप इधर से जो वंस प्लेस है, पहले वाला अंक है, उसको छोड़कर लिखोगे। तो मैंने सिक्स को छोड़कर 53 के नीचे 60 को लिख दिया और उसके बाद ऐड कर दिया छः तीन छः पाँच ग्यारह, दो और एक तीन, ऐसे हमने 56 का स्क्वायर निक-, निकाल लिया। तो आप इसी मेथड से, मैंने दो मेथड आपको बताए हैं, एक तो इसके नीचे लिखकर ऐड करना है और दूसरा कैरी करने वाला मैंने दूसरा तरीका बताया। इन दोनों में से आप कोई भी तरीका लगाकर एक से लेकर हंड्रेड तक के किसी भी अंक का स्क्वायर फाइंड कर सकते हैं और सच में तीन सेकंड से ज़्यादा का समय नहीं लगेगा। वीडियो के एंड में मैं आपको चार नंबर्स देती हूँ, 72, 81, 39 और 65। आपको इनका स्क्वायर फाइंड करना है। आप जल्दी से इनका स्क्वायर फाइंड करिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए। स्क्वायर को हिंदी और पंजाबी में वर्ग भी बोलते हैं। तो जल्दी कीजिए, आपको इनके आंसर फाइंड करने में बहुत मज़ा आएगा और मेरे को भी बहुत अच्छा लगेगा कि आपको ये वीडियो अच्छी तरह से समझ आ गई है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि 101 से लेकर 1000 तक के जो डिजिट्स हैं उनका स्क्वायर हम सिर्फ पाँच सेकंड में कैसे फाइंड कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं Maths की शॉर्टकट की ट्रिक्स की वीडियोस बनाकर आपको सेंड करती रहूं। Thank you, have a nice day.